Booksthatspeak में आप सभी का स्वागत है। जब Ranj के गांव का तालाब सूख जाता है, वो लापता पानी को ढूंढने के मिशन पर निकल पड़ती है। आइए जासूस Ranj के साथ मिलकर इस लापता पानी के मामले को सुलझाते हैं। कहानी का शीर्षक है लापता पानी का मामला। Original story the case of the missing water by Pratham Books. कहानी लिखी है Shalini Srinivasan, चित्रांकन Upamanyu Bhattacharyya, हिंदी में अनुवाद Pooja Bahanwal, कहानी का वाचन Asawari Doshi. Ranj के गांव में जो पानी का तालाब था वो लगभग सूख चुका था। अज्जी बारिश के लिए प्रार्थना करने लगी। अम्मा ने घर में पड़े सभी बर्तन और बाल्टियों को इकट्ठा कर उनमें पानी भर दिया। हमें ज्यादा से ज्यादा पानी इकट्ठा करके रखना पड़ेगा, उन्होंने कहा। अप्पा ने थोड़ा गहरा खोदने के लिए औजार इकट्ठा किए। जब तक बारिश नहीं होती तब तक गुजारे लायक पानी हमें चाहिए होगा, उन्होंने कहा। Ranj ने अपनी कॉपी और पेंसिल निकाली, फिर अपने दिमाग में पानी के बारे में सोचते हुए चल पड़ी अपने अम्मा अप्पा के पीछे पानी के तालाब की ओर। उसने तालाब की निचली सतह की बहुत बारीकी से जांच की। तालाब का तला सूखा और दरारों से भरा था। Ranj सोच में पड़ गई, तालाब का सारा पानी कहाँ चला गया? क्या वो भाग गया? क्या उसे किसी ने चुरा लिया? ये एक बड़ा रहस्य है। Ranj को रहस्य सुलझाना बेहद पसंद था। जैसे जब अज्जी को अपने पढ़ने वाले चश्मे नहीं मिल रहे थे, तब Ranj ने उनको ढूंढ निकाला था। चश्मे अज्जी की किताब में मिले, उसी पेज पर जो वो पढ़ रही थी। फिर दूसरी दफा, हाथी भला रागी के खेतों में क्यों आ जाते हैं? तो पता चला कि उनकी जो लंबी लंबी सूंड होती है, उनसे वो पके हुए अनाज को दूर से ही सूंघ लेते हैं और उन्हें खाने आ जाते हैं। मैं उस पानी को ढूंढ निकालूंगी, Ranj ने बुदबुदाते हुए कहा। Ranj सूखी हुई काई और मरी हुई मछलियों को पार करके तालाब के दूसरी ओर पहुंची। क्या आपको पता है कि पानी कहाँ जा सकता है? उसने एक मछुआरे से पूछा। लगता है नीचे की ओर बह गया, मछुआरे ने अंदाजा लगाया। Ranj ने पहाड़ी से नीचे जाती हुई उस सूखी नदी का पीछा किया। जहां पर वो नहर खत्म हुई वहां एक और तालाब था। वहां ढेरों बकरियां थी पर पानी नहीं था। Ranj ने बकरी चराने वाले से पूछा, क्या आप जानते हैं कि पानी कहाँ हो सकता है? शायद ऊपर, उसने कहा। मैं तो वहीं से आई हूं, Ranj बोली, पानी वहां नहीं है।
तो और ऊपर होगा, बकरी चराने वाला बोला। वहीं से तो पानी आता है। Ranj तालाब तक वापस चढ़ी। फिर वो पहाड़ी के थोड़ा और ऊपर चढ़ी जहां एक और तालाब था। वहां ना तो पानी था, ना पक्षी और ना ही नाव। केवल एक ही व्यक्ति था वहां। सपना, मुझे पानी कहीं भी नहीं मिल रहा। क्या तुम्हें अंदाजा है कि पानी कहाँ चला गया? Ranj ने जोर से आवाज लगाई। वो सपना को जानती थी, वो उसके स्कूल में ही पढ़ती थी। नीचे, सपना ने चिल्लाते हुए जवाब दिया। Ranj को एकदम गुस्सा आ गया। उसने अपना पांव जोर से पटका। नहीं, वो चिल्लाई, नहीं है, ना वो नीचे है और ना ही ऊपर। मैं ढूंढ ढूंढ के परेशान हो गई हूं। समझ में आया? तो क्या ऊपर वहां? सपना ने अंदाजा लगाया। Ranj और सपना दोनों ने ऊपर आसमान की तरफ देखा। सूरज ने वापस उनकी तरफ घूरा। आसमान उजला था, गर्मी और धूल से भरा। नहीं, दोनों ने हामी में सर हिलाया। वहां तो बिल्कुल भी नहीं हो सकता। Ranj हताश होकर सपना के संग नाव में जाकर बैठ गई और कमल ककड़ी का एक टुकड़ा चबाने लगी। वो गर्मी और थकान के मारे बेहाल थी। मंजू के माता-पिता गांव छोड़कर चले गए, Ranj ने कहा। वो शहर चले गए जहां पर पानी है। शायद हम सभी को यहां से चले जाना चाहिए। तुम जाओ, सपना ने चिढ़ते हुए कहा। तुम्हें किसी ने नहीं कहा यहां रहने के लिए। हाँ हाँ ठीक है, Ranj ने गुस्से में कहा और पांव पटकती हुई घर चली गई। पर कुछ भी ठीक नहीं था। पानी अभी भी नहीं था और ना ही बारिश। अगले दिन Ranj ने छोटे से गिलास में तालाब के गदले पानी से दांत मांजे। Ranj ने थूक दिया। स्कूल में कक्षा आधी खाली थी। बहुत से परिवार उस इलाके को छोड़ चुके थे। Ranj से अब और बर्दाश्त नहीं हुआ। उसे अपने सभी दोस्तों की याद आ रही थी। पर्यावरण अध्ययन की क्लास चल रही थी। क्लास के बीच में वो उठी और स्कूल के बाहर भाग गई। वो भागती रही, भागती रही, भागती रही। वो बुरी तरह हाफ रही थी। आखिरकार वो सड़क के किनारे जाकर बैठ गई। मुझे पानी को ढूंढना ही पड़ेगा, वो हाफते हुए बोली। क्या मैं मदद करूं? एक आवाज आई। वो सपना थी जिसने Ranj को स्कूल से भागते हुए देखा था। Ranj का चेहरा चमकने लगा। हाँ, हमें ये सही प्रकार से करना होगा।
सपना ने कहा, बिल्कुल असली सैनिटरी इंजीनियर की तरह। किसकी किसकी तरह? Ranj ने पूछा। सैनिटरी इंजीनियर वो होते हैं जो पानी के पाइप, टंकियाँ और नालियाँ बनाते हैं। जब मैं बड़ी हो जाऊँगी तो मैं भी एक सैनिटरी इंजीनियर बनूँगी, सपना ने कहा। काफी माथापच्ची के बाद दोनों ने गाँव का नक्शा बनाने की ठानी, जिसमें सभी तालाब और नदियाँ हो, ताकि उन्हें पता चल पाए कि पानी कहाँ गया है। आखिरकार वो दोनों आराम से बैठ गए और अपने ही बनाए हुए नक्शे को बड़े ही ध्यान से देखने लगे। हमने अभी तक ये तालाब नहीं देखा। Ranj ने बहुत सारे तालाबों में से एक की तरफ इशारा किया। चलो चले, सपना ने हामी भरी। Ranj और सपना दोनों पहाड़ी पर चढ़ने लगे। यहाँ की सरिता भी सूखी थी। शायद हमें स्कूल छोड़कर नहीं आना चाहिए था। ये तालाब भी शायद सूखा ही होगा, सपना ने उदासी से कहा। पर जब वो दोनों तालाब के पास पहुँचे, उन्हें अपनी गलती का एहसास हुआ। तालाब तो पानी से लबालब भरा था। सपना ने एक छोटे से पंप की तरफ इशारा किया जो तालाब के छोर पर लगा था। मैंड के ठीक नीचे एक टैंकर था जिसमें सारा पानी जमा हो रहा था। एक आदमी टैंकर के बगल में खड़ा था और निगरानी कर रहा था। रहस्य सुलझ गया, Ranj गुस्से में बोली। आमतौर पर रहस्य सुलझाने के बाद जासूसों को खुशी होती है, पर Ranj को बेहद गुस्सा आ रहा था। तुम हमारा पानी कहाँ ले जा रहे हो? Ranj जानना चाहती थी। शहर, आदमी ने कहा, वहां ज्यादा लोग हैं, इसलिए उनको ज्यादा पानी की जरूरत है। यह बिल्कुल सही नहीं है, सपना ने कहा। आदमी अपना कंधा उचकाते हुए बोला, ये तो ऐसा ही है। मेरी दोस्त एक सैनिटरी इंजीनियर है, Ranj चिल्लाते हुए बोली। उसको पता है कि क्या उचित है और क्या नहीं। आदमी हंसा, सैनिटरी इंजीनियर <laughs> और तुम तुम तो अभी बच्चे हो। सपना ने धीरे से कहा, हाँ हम बच्चे जरूर है, पर अच्छी तरह जानते हैं कि तुम हमारा पानी नहीं ले जा सकते। घर जाओ घर जाओ, आदमी बोला, तुम कुछ बदल नहीं पाओगे। हम तुम्हारा पंप तोड़ देंगे, Ranj चिल्लाई और हाथ में छड़ी लेकर पंप की तरफ दौड़ी। ओहो, आदमी बोला, पर मुझे तो लगा था कि सैनिटरी इंजीनियर पंप बनाते हैं, तोड़ते नहीं।
हाँ, नहीं, इस तरह नहीं, सपना ने दुखी होते हुए कहा। पर Ranj ने कहा, मैं एक जासूस हूं, मैं कुछ भी कर सकती हूं। Ranj के पास एक बेहतर योजना थी। वो पंप से जाकर चिपक गई। अब तुम इसे नहीं चला सकते। सपना भी भाग कर गई और पंप को जकड़ लिया। ए, ए, आदमी चिल्लाया। अब वो बहुत गुस्से में था। घर जाओ अपने अपने, उसने कहा। उसी समय घनघोर घटा छा गई। आकाश में जोर से गड़गड़ाहट हुई, बादल गरजने लगे, बिजली चमकने लगी और जोरों से बारिश होने लगी। सपना खिलखिलाकर हंसने लगी। मानसून आ गया, ये! मैं तो घर जा रहा हूं, तुम जाओ या ना जाओ, टैंकर वाले आदमी ने कहा। बारिश होती रही, होती रही, होती रही। हुश! तालाब के बंध के ऊपर से पानी बह निकला और नदी में बहने लगा। पानी ने उन्हें भिगो दिया। पानी मिल गया, रहस्य सुलझ गया, Ranj बोली। याहू! दोनों खुशी से चिल्लाने लगे। तो कैसी लगी ये प्यारी सी कहानी? ये दो बच्चियां एकदम साहसी थी ना, निडर भी। ये कहानी से जुड़े हुए थोड़े शब्द हैं जो पानी से जुड़े हुए हैं, पानी के संचय से जुड़े हुए, जैसे कि तालाब, बंध या मेंढ, सरिता, जलस्रोत, भौम जलस्तर या वाटर टेबल। तो और ऐसी बहुत सारी कहानियां सुनने के लिए booksthatspeak इस चैनल पर ज़रूर आइएगा, YouTube पर और अलग-अलग पॉडकास्टिंग चैनल्स पर। Website www.booksthatspeak.com। मिलते हैं अगली कहानी में। बाय बाय, शुक्रिया।